हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं सभी? I hope सभी ठीक होंगे, पढ़ाई लिखाई सभी की अच्छी चल रही होगी। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पता, आपको पता है मैंने लास्ट लेक्चर में एक्सरसाइज जो पेज नंबर 120 है 129 के क्वेश्चंस करवा रहा था। फर्स्ट फोर्थ क्वेश्चन को आप करवा चुका हूँ मैं यहाँ तक तुम लोगों को, ठीक है। ये जो पेज दिख रहा है आपको, यहाँ तक मैं ये क्वेश्चंस करवा चुका हूँ। आज हमने नेक्स्ट क्वेश्चन करना है, fifth question, next question discuss करेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो बेसिकली न्यूमेरिकल है आपका, तो देखते हैं क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में। A truck start from a rest and roll down hill with a constant acceleration. It travel a distance of 400 meter in 20 seconds. Find its acceleration and find the force acting on it if its mass is 7 tons. और आपको पता होना चाहिए वन टन किसके बराबर होता है, थाउजेंड के जी के बराबर होता है, ठीक है। गिवन है ये क्वेश्चन में, फाइन। तो सिंपल सा क्वेश्चन मैं एक बार समझा देता हूँ। एक ट्रक है जो कि कहाँ कैसा है, रेस्ट में, यानी कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जीरो है। वो क्या होता है, नीचे की तरफ आता है, कितनी एक्सेलरेशन के साथ, कांस्टेंट एक्सेलरेशन के साथ। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है जो आपका डिस्टेंस ट्रैवल करता है आपका ट्रक, जब वो नीचे आ रहा है रोल करता हुआ हिल से, कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया उसने, 400 मीटर किया, कितने टाइम में किया, 20 सेकेंड में किया। और एक्सेलरेशन हमें फाइंड करनी है और साथ में हमें क्या फाइंड करनी है, फोर्स। तो यहाँ पे जो देखो गिवन क्या है, जहाँ पे जो लिखा हुआ वो बता देता हूँ मैं। डिस्प्लेसमेंट यानी कि डिस्टेंस दिया हुआ है 400 मीटर, टाइम दिया टी दिया है कितना 20 सेकेंड्स, इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है you, initial velocity कितनी दी है यू, यानी कि कितनी जीरो, क्योंकि रेस्ट में था वो। तो हमें क्या फाइंड करना है, we have to find acceleration. तो यहाँ पे हम फार्मूला यूज करेंगे S equals to U T plus one upon two A T square. सारी वैल्यूज को पुट कर दो, तो आप जैसे वैल्यूज को पुट करोगे आपको आंसर मिल जाएगा। एस कितना है 400, यू कितना है zero into T plus one upon two A कितना है फाइंड करना है, ए कितना है हमें फाइंड करना है, और टी कितना दिया हुआ है यहाँ पे 20, तो 20 का क्या हो जाएगा स्क्वायर। बचेगा क्या अपने पास, ये देखो, देखिए यहाँ पे 400, ये क्या हो जाएगी पूरी टर्म जीरो, तो यहाँ पे क्या होता है वन अपन टू, ट्वेंटी का स्क्वायर कितना होता है 400 होता है, इंटू क्या है ए, टू वन जो टू, टू टू जो फोर, तो जहाँ कितना आया हमारे पास, देखिए ध्यान से, this imply 400 equals to 200 A, तो this implies इस जीरो से जीरो गया और टू वन जो टू, टू टू जो फोर, तो ए कितना आ गया हमारा टू, और कित इसके यूनिट क्या होता है मीटर पर स्क्वायर। तो एक्सेलरेशन कितनी आ गई हमारी टू मीटर पर स्क्वायर आ गई, जो कि यहाँ पे हमने फाइंड की हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हो, या यहाँ पे जैसे मैंने सॉल्व करवाया स्टेप बाय स्टेप, आपने स्टेप बाय स्टेप करके एक्सेलरेशन कितनी आ जाएगी आपकी टू मीटर पर सेकेंड आ जाएगी। इतनी बात क्लियर होगी होगी उम्मीद करता हूँ।
फिर उसके बाद हमें क्या फाइंड करनी है? फोर्स। देखो एसेलरेशन मिल चुकी है, फोर्स का फार्मूला हमने न्यूटन सेकंड लॉ में सॉल्व किया था, कितना आता है? फोर्स का क्या फार्मूला होता है? Force is equal to mass into acceleration, ये लिखा हुआ है। We know force equals to mass into acceleration. और साथ में हमें दिया हुआ क्या? मास दिया हुआ है। एसेलरेशन तो फाइंड कर ली, मास कितना दिया? सेवन टन। और एक टन में कितने केजी होते हैं? थाउजेंड। तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा हमारे पास? थाउजेंड केजी आ जाएगा मास। किसका? ट्रक का। तो मास कितना आ जाएगा? Mass equals to seven thousand K G. अब फोर्स फाइंड कर सकते हैं। Therefore force equals to mass into acceleration. Mass कितना है? Force equals to mass into acceleration. अब देखो वैल्यू पुट कर दो। This imply F equals to mass कितना है हमारा? सेवन थाउजेंड और एसेलरेशन कितनी है? टू। तो आंसर कितना आ जाएगा? Force equals to fourteen thousand क्या होता है अभी? न्यूटन। जहाँ ऐसे भी लिख सकते हो, एक और यूनिट लिख सकते हो इसका कैसे? एक तो यूनिट फोर्स का यूनिट क्या होता है? न्यूटन। This implies ऐसा भी लिख सकते हो फोर्स फोर्टी थाउजेंड मास क्या है? केजी में, और एसेलरेशन का यूनिट क्या होता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये भी हमारा यूनिट हो जाएगा इसका। क्लियर है बात? कोई डाउट है इसमें किसी को? ओके, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। देखिए आइए ला, एक लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं मैं आपके साथ। Stone of one K G thrown with velocity of twenty metre per second square, thrown with a velocity of 20 meter per second across the frozen surface of a lake and come backs, वापिस आ जाता है, and come backs comes to a rest after traveling a distance of 50 meter. What is the force of friction between the stone and the ice? बोलते हैं एक स्टोन को फेंका जाता है, एक लेक है जो कि क्या है? फ्रोजन है। जैसे उसके ऊपर फेंका जाता है कितनी वेलोसिटी के साथ उसको थ्रो किया जाता है? 20 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से, वेलोसिटी से। और थोड़ी देर बाद वो पत्थर किससा आ जाता है? स्टोन कैसा आ जाता है? रेस्ट में आ जाता है। अगर स्टोन रेस्ट में आ चुका है भैया, अगर स्टोन रेस्ट में आ चुका है, मुझे बताओ उसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी? जीरो। यहाँ पे हमें इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है, कितनी दी हुई है? यू कितना दिया हुआ है? ट्वेंटी। फाइनल वेलोसिटी v कितना दिया हुआ है? जीरो। आपका मास कितना दिया हुआ है स्टोन का? वन के जी। और क्या दिया हुआ है? कितनी डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया? फिफ्टी मीटर का। फाइंड क्या करना है हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, हमें फोर्स फाइंड करनी है। अगर फोर्स फाइंड करनी है तो सबसे पहले हमें एक्सेलरेशन पता होनी चाहिए, दूसरी चीज़ हमें मास पता होना चाहिए। मास तो गिवन है क्वेश्चन में, एक्सेलरेशन नहीं गिवन है, तो एक्सेलरेशन हम फाइंड कर लेंगे। कौन सा फार्मूला यूज करके? V square minus U square equals to two A S. जो लास्ट चैप्टर में मैंने ये क्वेश्चन बहुत बार करवाए हैं ऐसे वाले। तो यहाँ से एक्सेलरेशन का फार्मूला क्या हो जाएगा, इसको आप दूसरी टू और एस को दूसरी तरफ भेज दो तो हमारे पास क्या हो जाएगा, this imply S will become V square minus U square upon two S. यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो, वी की वैल्यू देखो यहाँ पे किया भी हुआ है ये देखिए v की वैल्यू कितनी है हमारी? फाइनल वेलोसिटी ज़ीरो, क्योंकि रेस्ट में आ गई थी आपकी स्टोन। और u की वैल्यू कितनी है आपकी? ट्वेंटी, क्वेश्चन में दिया था, ट्वेंटी का स्क्वायर करो कितना आ जाएगा? फोर हंड्रेड। और यहाँ पे नीचे क्या आएगा? Two S, two two into S कितना दिया हुआ है? फिफ्टी, तो टू इंटू फाइव फिफ्टी करोगे कितना आ जाएगा? हंड्रेड। तो यहाँ भी इसको जैसे सॉल्व करोगे आपके पास कितना आ जाना? Minus four metre per second आ जाएगा। कोई डाउट है इसमें किसी को? ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं। देखिए therefore the force acting on the stone कितनी हो जाएगी? मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, तो मास कितना है? वन के जी, और एक्सेलरेशन कितनी है आपकी? माइनस फोर। देखो फोर्स कितनी, मास कितना आपका? वन के जी, और फोर्स एक्सेलरेशन कितनी है आपकी? फोर, जबकि माइनस में था, तो हमारे पास कितना आ जाएगा? फोर न्यूटन आ जाएगा। माइनस साइन क्या बता रहा है कि फ्रिक्शन आपकी ऑपोजिट लग रही है, किसके? उस स्टोन का अगर इस तरह डायरेक्शन है तो फ्रिक्शन किस तरफ होगा? इस तरफ होगा, ऑपोजिट डायरेक्शन है। सिर्फ इतनी सी बात कर रहा है, क्या? नेगेटिव साइन। ठीक है, मैंने पहले ही बताया जब भी कोई भी ऑपोजिट डायरेक्शन दिखानी हो साइंस के अंदर तो आप कैसे दिखाते हो? आप क्या करते हो, आप सिंपल सा उसके साथ साइन नेगेटिव लगा देते हो। नेगेटिव साइन हमें यही सिखाता है। क्या ये बात क्लियर है सभी को? किसी को कोई डाउट है? तो आज का लेक्चर हम यहीं पे समाप्त करते हैं। I hope आपको समझ आया होगा। Bye bye, have a nice day.